आज हम बनाएंगे एकदम ज़बरदस्त तड़के वाली कड़ी पकोड़ा। और पकोड़ा इतना सॉफ्ट बनेगा, उसका मैं राज बताऊंगी कि कैसे बन सकता है एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट पकोड़ा बिना सोडा डाले। और ये जो कड़ी है ना, आप उंगलियां चाट जाएंगे, इतना ज़बरदस्त तड़का है। तो चलिए इसको बनाना हम शुरू करते हैं। तो इसकी शुरुआत हम करते हैं कड़ी के घोल से, यानी कि कड़ी के बैटर से। यहाँ पे मैंने चार बड़े चम्मच ले लिया है बेसन, और ये बारीक वाला बेसन है, मोटा वाला नहीं है। साथ ही मैं यहाँ पे एक छोटी चम्मच हल्दी, एक छोटी चम्मच लाल मिर्ची और नमक मैंने एक छोटी चम्मच इसमें डाल दिया है। बाकी का नमक हम बाद में एडजस्ट कर सकते हैं। तो अब मैं यहाँ पे छाछ डाल रही हूँ एक ग्लास भर के, और ये थोड़ी सी खट्टी है छाछ। अगर बहुत ज़्यादा खट्टी हो छाछ तो आप थोड़ा कम डाल सकते हैं छाछ को। और मैं इस तरीके से इसको मिक्स कर लेती हूँ। तो जैसे पुराने ज़माने में भी बिल्कुल इसी तरीके से मतलब छाछ से बनाई जाती थी कढ़ी, और मैं भी जनरली छाछ से ही बनाती हूँ। अब मैं यहाँ पे पानी डाल देती हूँ। तो लगभग मैंने यहाँ पे तीन ग्लास भर के पानी ऐड कर दिया है इसमें, और इस घोल को हमने तैयार कर लिया है। और ये घोल में कोई फुटकी वुटकी नहीं होनी चाहिए, बस इस बात का ज़रूर ध्यान रखें। अगर आ भी गई हो तो आप इस तरीके से निकाल दें। तो ये लीजिए, ये घोल एकदम से तैयार हो गया है। चलते हैं अब हम आगे की तैयारी करते हैं। यहाँ पे मैंने एक बर्तन में ले लिया है बेसन, ये एक कटोरी बेसन है। अब हम इसको पकौड़ा बनाएंगे। तो यहाँ पे बेसन मैंने ले लिया है, साथ में यहाँ पे मैं आधी छोटी चम्मच नमक ऐड कर देती हूँ और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और जो बेसन में थोड़ी थोड़ी सी फुटकी जैसी होती है ना, वो आप इसको तोड़ दें इस तरीके से और सारा नमक मिला लें। साथ में यहाँ पे एक बड़ा चम्मच धनिया कटा हुआ और दो हरी मिर्चें मैंने इसमें ऐड कर दी हैं और यहाँ पे मैं इसको मिक्स कर लेती हूँ। तो पकौड़ी अब हम सॉफ्ट कैसे बनाएं, वो हम ऐसे बनाएंगे। यहाँ पे मैंने एक चौथाई कप ले लिया है छाछ। तो अगर आपके पास दही है तो आप दही डाल लें, छाछ है तो आप छाछ डालें, और साथ में मैं पानी डाल के जैसे पकौड़ी का बैटर होता है वैसा तैयार कर लेती हूँ। तो जब आप छाछ या दही मिलाएंगे तो सॉफ्ट सॉफ्ट सी बनती है पकौड़ियाँ और आपको सोडा डालने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बस आपको इसे अब अच्छे से फेंटना है और इतना पानी डालते जाइए और फेंटते जाइए ताकि इसकी कंसिस्टेंसी भी बन जाए और इसमें फुटकी ना रहे। और जितना आप इसको फेंटेंगे उतना ही ये फ्लफ़ी बनेगी। तो इसको मैं अच्छे से फेंट लेती हूँ। तो ये लीजिए, मैंने बहुत अच्छे से फेंट लिया है और ये काफ़ी फ्लफ़ी जैसा हो गया है। बस ये अब रेडी है। अब हम यहाँ पे डाल देते हैं दो चम्मच रिफाइंड ऑयल का, या फिर आप चाहें तो इसमें सरसों का तेल ऐड कर सकते हैं। एक चुटकी मैं हींग डाल देती हूँ और यहाँ पे मैंने आधी छोटी चम्मच ले लिया है मेथी दाना। तो मेथी दाना बहुत ज़रूरी वाला इंग्रेडिएंट है इसमें। साथ में मैं यहाँ पे थोड़ा सा डाल देती हूँ अदरक का पेस्ट, और अगर अदरक है तो आप उसको काट के भी ऐड कर सकते हैं। तो बस आप इसको अच्छे से चटका लें।
तो जब ये चटक जाएगा, अब हम यहाँ पे जो हमने घोल तैयार किया था इसको ऐड कर देते हैं। तो ये लीजिए, मैंने सारा घोल इसमें ऐड कर दिया है। अब हम इस घोल को पकाएंगे। तो मीडियम फ्लेम पे आप इसको पकाइए, इस तरीके से चला लें पहले, और जब ये हल्की हल्की सी इस तरीके से देखिए उबलने लग जाएगा ना इस तरीके से, तो आप बाकी का पानी ऐड कर दें इसके अंदर। लगभग मैंने तीन ग्लास और पानी इसमें ऐड किया है, मतलब टोटल छः ग्लास पानी हो गया है। और इसको मैं ढक के पकाऊंगी मीडियम फ्लेम पे। तब तक हम पकौड़ी की तैयारी करते हैं। ये जो हमने बैटर तैयार किया था इसकी मैं पकौड़ियाँ बना लेती हूँ। तो चाहें तो आप हाथ से या चाहें तो आप चम्मच से इसमें पकौड़ी बना सकते हैं। तो ये लीजिए, मैंने ये सारी पकौड़ियाँ इसमें डाल दी हैं। और बहुत ज़्यादा ब्राउनिंग नहीं करेंगे पकौड़ी में, बस हल्की हल्की सी पक जानी चाहिए। मीडियम फ्लेम पे आप इसको पकाएं और उसके बाद इसको निकाल लें। तो ये लीजिए, पकौड़ी तैयार हो गई है। मैं आपको पकौड़ी दिखाती हूँ, इतनी सॉफ्ट सी है, अभी इतनी सॉफ्ट है, कढ़ी में जाने के बाद तो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगी। तो ये लीजिए, ये तैयार हो गई। अब हम तड़का तैयार करते हैं। यहाँ पे मैंने ले लिया है देसी घी। हम देसी घी का तड़का लगाएंगे ना तो बहुत ही मज़ा आएगा, क्योंकि ये तड़के वाली कढ़ी है, इसमें देसी घी बहुत ज़रूरी है। आधी छोटी चम्मच जीरा और आधी छोटी चम्मच मस्टर्ड सीड्स मैंने इसमें डाल दिए हैं। साथ में यहाँ पे दो लहसुन मैंने काट के ऐड कर दिए हैं। इसको हम थोड़ा सा पकाते हैं। तब तक मैं यहाँ पे एक गट्ठी प्याज भी इसमें डाल देती हूँ, क्योंकि हम ज़बरदस्त वाला तड़का बना रहे हैं तो ये तड़के में प्याज भी जा, जाती ही है। तो बस इसको आप अच्छे से इस तरीके से सौते कर लें। यहाँ पे मैं हरी मिर्च डाल देती हूँ, दो हरी मिर्च कटी हुई, और इसको भी हम अच्छे से मिला लेते हैं। तो ये देखिए, एकदम ज़बरदस्त सा तड़का तैयार हो रहा है। प्याज को हमने बिल्कुल हल्का हल्का सा ब्राउनिंग करनी है, बहुत ज़्यादा ब्राउनिंग नहीं करेंगे, बिल्कुल हल्की हल्की सी ब्राउनिंग। दो मैंने यहाँ पे ड्राई रेड चिलीज़ ले ली हैं और इसको भी मैंने ऐसे ही डाल दिया है। आप चाहें तो इसको कट करके भी डाल सकते हैं, लेकिन ना ये खाने में ऐसे ही अच्छी लगती है, मतलब चावल के साथ खाओ ना तो ऐसे ही अच्छा लगेगा। साथ में यहाँ पे एक मीडियम साइज़ का टमाटर आप कट करके इसमें इस तरीके से डाल दें। और हाँ, टमाटर को ना बिल्कुल अच्छे से नहीं गलाएंगे, बिल्कुल हल्का सा ना खड़ा खड़ा रहने देंगे। यहाँ पे मैं डाल देती हूँ कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर आधी छोटी चम्मच, और इसको भी मैं अच्छे से चला लेती हूँ। ऊपर से हम धनिया डालते हैं और इसको अच्छे से चला लेते हैं। धनिया भी अच्छे से ना चटकना चाहिए। तो बस लीजिए, आपका ये तड़का एकदम रेडी हो गया है। बिल्कुल ज़बरदस्त सा तड़का लगता है, वैसे तो नॉर्मल है लेकिन बहुत ज़बरदस्त लगता है। ये लीजिए, मेरी कढ़ी भी इतनी देर में तैयार हो गई है। तो लगभग पंद्रह मिनट लगते हैं मीडियम आंच पे कढ़ी का घोल तैयार होने में, और ये बिल्कुल पक जाता है। यहाँ पे पहले हम डाल देते हैं पकौड़ियाँ, ताकि ये थोड़ी सी पके और कढ़ी का जो झोल है वो पकौड़ी के अंदर आए और पकौड़ियाँ और ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएं। तो ये लीजिए, यहाँ पे मैंने ये डाल दिया है। तो ये हमारी बेसिक सी कड़ी पकौड़ा है। अब हम इसको बिल्कुल स्पेशल बनाने वाले हैं। तो यहाँ पे मैंने डाल दिया है इसका ज़बरदस्त वाला तड़का जो अभी अभी हमने तैयार किया है।
तो ये लीजिए हमारी तड़के वाली कड़ी पकौड़ा तो रेडी हो गई है और इतनी ज़बरदस्त लगती है ये खाने में बहुत ज़्यादा। और हाँ, नमक आप इसमें एडजस्ट कर लीजिए, वैसे मुझे नहीं लगा और डालना चाहिए, लेकिन अगर आपको कम लगे तो आप यहाँ पे नमक एडजस्ट कर सकते हैं। तो बस इसको मैं अच्छे से मिला लेती हूँ और ये कड़ी पकौड़ा हमारी तड़के वाली कड़ी पकौड़ा एकदम रेडी हो गई है। तो आप इसे चावल के साथ सर्व करें या रोटी के साथ, कैसे भी आप इसको सर्व कर सकते हैं। लगभग मैं एक से डेढ़ मिनट तक इसको पकाऊंगी और उसके बाद मैं इसको सर्व कर दूंगी। तो ये देखिए बढ़िया सा गाढ़ा सा घोल हो गया है ये कड़ी का और ये पकौड़ी भी। तो रेसिपी आपको कैसी लगी मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करना और मुझे कमेंट करके बताना। Thank you.